जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। जन्माष्टमी हिंदुओं का प्रमुख त्यौहार है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार सृष्टि के पालनहार श्री हरि विष्णु के आठवें अवतार नटखट नंदलाल यानी श्री कृष्ण के जन्मदिन को श्री कृष्ण जयंती या जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद अर्थात भादो माह की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र दिन बुधवार को हुआ था। यह त्यौहार पूरे देश के साथ ही विदेशों में बसे कृष्ण भक्तों के द्वारा बड़े हर्षोल्लास से मनाया जाता है। इस दिन लोग दिन भर व्रत रखते हैं और अपने आराध्य श्री कृष्ण का आशीर्वाद पाने के लिए उनकी विशेष पूजा अर्चना करते हैं। सिर्फ बड़े ही नहीं, बल्कि घर के बच्चे और बूढ़े भी पूरी श्रद्धा से यह व्रत रखते हैं। श्री कृष्ण के बाल स्वरूप की सेवा और पूजा से सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है और पापों का नाश हो जाता है। इनका बाल रूप हर एक के हृदय में प्रेम और वात्सल्य भाव जागृत करता है। जन्माष्टमी के दिन कृष्ण मंदिरों को अच्छे से सजाया जाता है, रंग बिरंगी रोशनी की जाती है, उनकी बाल लीलाओं की झांकी सजाई जाती है। मंदिरों के साथ ही साथ घरों में भी जन्माष्टमी का पर्व बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। घर को साफ साफ सफाई के साथ अच्छी सुंदर तरीके से सजा जाता है। विभिन्न तरीके की कृष्ण की बाल लीलाओं से उनकी झांकियों को बनाया जाता है। मंगल गीत गाए जाते हैं। नंद के घर आनंद भयो जय कन्हैया लाल की गाने के साथ भगवान का जन्म करते हैं, बधाइयाँ देते हैं, थाली पीटते हैं। तो चलिए जानते हैं कि किस तरह भगवान कृष्ण का जन्म हमें मनाना चाहिए, कैसे जन्मदिन की तैयारी हमें घर पर करनी चाहिए। तो वीडियो शुरू करते हैं। जन्माष्टमी के व्रत को व्रतराज कहा गया है। भविष्य पुराण में इस व्रत के संदर्भ में उल्लेख है कि जिस घर में यह देव की व्रत किया जाता है वहाँ अकाल मृत्यु, गर्भपात, वैधव्य, दुर्भाग्य तथा कला नहीं होती। जो एक बार भी इस व्रत को करता है वह संसार के सभी सुखों को भोगकर विष्णु लोक में निवास करता है। जो भक्त जन्माष्टमी का व्रत करना चाहते हैं वे जन्माष्टमी के एक दिन पहले एक समय का भोजन करना चाहिए, अर्थात सूर्यास्त के पहले आप भोजन कर सकते हैं, उसके बाद आप भोजन ना करें। जन्माष्टमी के दिन सुबह स्नान करने के बाद भक्त व्रत का संकल्प लेते हुए अगले दिन रोहिणी नक्षत्र और अष्टमी तिथि के खत्म होने के बाद पारण यानी कि व्रत को खोलते हैं। जन्माष्टमी के दिन प्रातः जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अपने घर को पहले से ही साफ और स्वच्छ कर लें ताकि आपको जन्माष्टमी में भक्ति के लिए पूर्ण समय मिल पाए।
आपके स्नान और स्वच्छ वस्त्र पहनने के बाद घर के मंदिर में लड्डू गोपाल जी के विग्रह को सबसे पहले गंगा जल से स्नान कराइए। गंगा जल के साथ यदि आपके पास यमुना जल हो तो उससे भी कान्हा जी को अवश्य स्नान कराइए। फिर पंचामृत स्नान कराइए। दूध, दही, घी, शहद, शक्कर और केसर के घोल से उन्हें पंचामृत स्नान कराइए। फिर शुद्ध जल से स्नान कराइए। उन्हें स्वच्छ कपड़े से पोंछकर फिर उन्हें सुंदर वस्त्र पहनाएं, उनका सुंदर श्रृंगार करें, मोर पंख लगाएं, बांसुरी उन्हें वरण कराएं। आपको कान्हा जी की जन्माष्टमी के लिए दो सुंदर नई पोशाक लेकर आनी है। साथ में उनके लिए नैपी अर्थात लंगोटी भी लेकर आनी है, क्योंकि कान्हा जी सवेरे स्नान के बाद भी नए वस्त्र पहनेंगे और रात को जन्म के समय भी हम उन्हें नई पोशाक पहनाएंगे। अब उन्हें बाल भोग में दूध लगाइए, माखन मिश्री का भोग लगा सकते हैं आप, फलों का भोग लगाइए। दोपहर के खाने में आपके घर पे जो भी भोजन बना हो, पकवान बने हो, वो कान्हा जी को भोग लगाइए। आज कान्हा जी का व्रत नहीं होता है तो आप उन्हें जो खाना बनता है उसका भोग लगा सकते हैं। उसके बाद दोपहर में उन्हें विश्राम कराइए। शाम के समय कान्हा जी को उठाकर पुनः दूध का और फलों का भोग लगाइए। जन्माष्टमी के दिन आप घर पर कीर्तन कर सकते हैं। आप भजन मंडली को भी बुला के कीर्तन कर सकते हैं, अपनी सखियों को बुला के भजन कर सकते हैं। अगर ये संभव नहीं हो तो मन ही मन भगवान कृष्ण के मंत्रों का जाप करें। जरूरी नहीं है इसके लिए आपको एक ही जगह बैठना है। आपका मन तो दिन भर उनकी भक्ति में रमा होता है, तो मन ही मन उनके मंत्रों का जाप करें। यदि आप बैठ के माला से जाप कर रहे हैं तो इसके लिए तुलसी माला सबसे उपयुक्त होगी। तुलसी माला से श्री कृष्ण जी के मंत्रों का जाप करें। श्रृंगार के बाद कान्हा जी को हमें पालने में बिठाना है, उन्हें झूला झुलाना है। आज के दिन कान्हा जी के लिए मंगल गीत गाने चाहिए। माता यशोदा भी जापे में है तो हमें उनके लिए भी भोग बनाना चाहिए, जिसमें गुड़ अजवाइन की पंजरी भी बनाई जाती है। पंचामृत अभिषेक कुछ लोगों के यहाँ सवेरे कराया जाता है, कोई दिन में दोपहर में कराते हैं और कोई रात को जन्म के बाद कराते हैं। तो आपके घर में जैसी परंपरा चली आ रही है आप उसका पालन करें। यदि आप नए विग्रह को अपने घर पर लाकर उनकी प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं तो उन्हें आपको रात को 12 बजे इस जन्म के बाद पंचामृत से स्नान कराना आवश्यक है। जो पूर्व में सेवित विग्रह है उनके लिए ये रात के 12 बजे जन्म के बाद पंचामृत अभिषेक आवश्यक नहीं है।
रात को 12 बजे भगवान की जन्म आरती करके जो स्नान कराते हैं वह स्नान कराएं, उन्हें भोग लगाएं। भोग में यदि आप छप्पन भोग लगा रहे हैं तो उसकी पूर्व में ही आपको तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि एक ही दिन में जो तो ये सब तैयारी हो नहीं पाएगी। जो सूखी चीज़ें ताज़ी रह सकती हैं उन्हें आप पहले से बनाकर रख लीजिए और बाकी चीज़ें तो आपको जन्माष्टमी के दिन ही बनानी होगी। धनिए की पंजेरी का भोग लगाइए, पंचामृत का भोग लगाइए, सूखे मेवे आदि चीज़ों से कान्हा जी को भोग लगाइए। पान का बीड़ा उन्हें अवश्य रखना चाहिए। पान में लौंग, इलायची आदि डालकर उनके लिए बीड़ा बनाइए। कान्हा जी की जन्माष्टमी के लिए सुंदर झांकी सजाइए। अगर आपके मंदिर में जगह हो तो वहाँ पर करिए, नहीं तो आपके घर में जहाँ पर भी झांकी के लिए उपयुक्त जगह हो वहाँ पर आप सुंदर कृष्ण जन्म से कृष्ण बाल लीला से संबंधित झांकी सजा सकते हैं। इसके लिए अपने बच्चों को भी प्रेरित कर रहे हैं आप, ताकि वो भी खुशी-खुशी कान्हा जी की सेवा में लग जाएं। कृष्ण जन्म के साथ ही लोग एक दूसरे को बधाई देते हैं। हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की, नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। थाली पीटी जाती है, घंटी बजाई जाती है, शंखनाद किया जाता है। चारों ओर हर्षोल्लास से प्रभु का हम स्वागत करते हैं। सोहर के गीत गाए जाते हैं। कान्हा जी को अब भोग लगा के प्रसाद वितरण करिए। कई कई जगह पर लोग जन्म के बाद भोजन करते हैं, तो अगर आप भी वैसा करते हैं तो आप भोजन कर सकते हैं। एकादशी के तरह ही जन्माष्टमी के व्रत में भोजन नहीं किया जाता है, अर्थात अन्न का सेवन नहीं किया जाता, परंतु समा के चावल जो एकादशी के दिन नहीं खाए जाते, जन्माष्टमी में उसको भी खाया जाता है। साबूदाना, सिंगाड़े का आटा, कुट्टू के आटे का प्रयोग कर सकते हैं, आलू खा सकते हैं, लाल मिर्च का प्रयोग कर सकते हैं, परंतु यदि आप पीसने में लाल मिर्च में सरसों के तेल का प्रयोग करते हैं तो आप उसे लाल मिर्च को यूज़ ना करें, उसके बदले आप काली मिर्च और हरी मिर्च का प्रयोग करें। खाने के तेल में भी आप मूंगफली के तेल ही फलाहार में प्रयोग करा करें, क्योंकि सोयाबीन के तेल का प्रयोग उपवास में नहीं किया जाता है। इस व्रत को कोई निर्जल रहते हैं तो कोई फलाहार करते हैं तो कोई फलों के रस पर रहते हैं। यह सब आपके ऊपर है, तो आप अपने शरीर की क्षमता अनुसार इस व्रत को करें। इस व्रत को अगर आपकी शरीर साथ ना दे तो ना करें, परंतु सभी को यह व्रत अवश्य करना चाहिए। आप एक समय नमक ले सकते हैं, अगर आप में क्षमता नहीं है तो आप दो समय भी नमक ले सकते हैं।
भगवान कृष्ण तो आपके भाव और प्रेम के भूखे हैं। पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ कान्हा जी का दिन भर ध्यान, पूरे दिन भर प्रसन्न रहें।
करें।
आज आपको क्रोध नहीं करना है, असत्य वचन नहीं बोलने हैं। जिनके घर प्याज लहसुन खाते हैं आज उन्हें भी इसका सेवन नहीं करना है। मांस मदिरा के सेवन से बचें। कृष्ण भक्ति में अपने मन को लगाएं। तो कृष्ण जन्माष्टमी की आप सभी को बहुत बहुत बधाई। उम्मीद करती हूँ मेरा यह वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय श्री कृष्णा, राधे।